Assalam o Alaikum Viewers, Shagufta's Creation में एक और न्यू वीडियो के साथ हाजिर हूँ। आज की वीडियो में हम ये baby mitten बनाना सीखेंगे। इनके लिए मैंने बेबी वूल यूज़ की है, टू कलर में वूल यूज़ की है और crochet हुक से बनाए हैं। ये देखिए, इस तरह से पॉम पॉम लगाया है। यहाँ पे आप टेसल भी लगा सकते हैं। व्यूअर्स, अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आ रही हैं तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। आइए वीडियो बनाना स्टार्ट करते हैं। Mitten बनाने के लिए पहले हम स्लिप स्टिच बनाएंगे। ये देखिए इस तरह से। अब फोर स्टिच चैन बनाएंगे। वन टू थ्री फोर। इसके बाद जो फर्स्ट स्टिच है इसमें अटैच करेंगे स्लिप स्टिच से इस तरह से। अब यहाँ पे ये लूप बन गया है सेंटर में, इसमें डबल crochet स्टिच बनाएंगे, टू स्टिच चैन। इसके बाद डबल crochet स्टिच इस लूप के सेंटर में इस तरह से। वन टू थ्री। अब इस सेंटर में हम सिक्सटीन डबल crochet स्टिच बनाएंगे। ये मैं बना लूँ फिर आगे आपको बताती हूँ। ये देखिए व्यूअर्स, सिक्सटीन डबल crochet स्टिच बनाने के बाद ये जो फर्स्ट स्टिच है यहाँ पे हम इसको अटैच करेंगे स्लिप स्टिच से। इस तरह से ये रिंग बन जाएगी। Again two stitch chain, same उसी स्टिच के ऊपर वन डबल crochet स्टिच बनाएंगे इस तरह से। अब ये जो नेक्स्ट स्टिच है इसके ऊपर डबल crochet स्टिच बनाएंगे टू टाइम्स, एक ही स्टिच में two time double crochet stitch इस तरह से।
जितने भी स्टिचेस हैं सबके ऊपर two time double crochet stitch बनाएंगे। इस तरह से थर्टी टू स्टिच बनेंगे इस रो में। नीचे सिक्सटीन है, इनके ऊपर thirty two double crochet stitch बनाएंगे। ये रो मैं कंप्लीट कर लूँ, फिर आगे आपको बताती हूँ। ये देखिए व्यूअर्स, इस तरह से रिंग कंप्लीट करने के बाद जो फर्स्ट स्टिच है इसमें अटैच करेंगे स्लिप स्टिच से, अगेन टू स्टिच चेन। अब जितने भी स्टिच हैं सबके ऊपर एक एक single crochet sorry double crochet बनाएंगे। नीचे की रो में थर्टी टू स्टिच हैं, अब इस रो में भी थर्टी टू स्टिच बनाएंगे। डबल crochet के ऊपर डबल crochet इस तरह से टॉप पे थर्टी टू डबल crochet स्टिच इस रो में भी बनेंगे। ये रो मैं कंप्लीट कर लूँ, फिर आगे आपको दिखाती हूँ। ये देखिए व्यूअर्स, अब जो फर्स्ट स्टिच है इसमें अटैच करेंगे two stitch chain, again double crochet stitch, thirty two double crochet stitch. इस रो में भी थर्टी टू डबल crochet स्टिच बनेंगे। ये देखिए व्यूअर्स, अब जो फर्स्ट स्टिच है इसमें अटैच करेंगे स्लिप स्टिच से। अब इस रो में हम थोड़े से स्टिच बढ़ाएंगे। पहले टू स्टिच चेन, इसके बाद टू स्टिच डबल crochet इस तरह से बनाएंगे, एक स्टिच के ऊपर एक स्टिच, और जो थर्ड स्टिच होगा उसमें टू डबल crochet स्टिच बनाएंगे एक ही स्टिच में।
यहाँ पे हमने थोड़े स्टिचेस बढ़ाने, इसलिए हम इस तरह से बनाएंगे। टू डबल crochet स्टिच एक एक करके बनाएंगे इस तरह से, और जो थर्ड स्टिच है उसके ऊपर two double crochet stitch in the same stitch. पूरी रो इसी तरह से बनेगी। ये देखिए व्यूअर्स, ये रो कंप्लीट करने के बाद स्लिप स्टिच से अटैच करेंगे एज यूजुअल। इसके बाद टू स्टिच चेन और डबल crochet स्टिच। अब इस रो के ऊपर हम six rows double crochet stitch से बनाएंगे। जितने भी स्टिचेस हैं सबके ऊपर एक एक स्टिच बनेगा। सिक्स रोज़ हम इसी तरह से बनाएंगे डबल crochet स्टिच से। पूरे जितने भी स्टिचेस हैं सबकी टॉप पे एक स्टिच। ये सिक्स रोज़ मैं कंप्लीट कर लूँ, फिर आगे आपको बताती हूँ। ये देखिए व्यूअर्स, सिक्स रोज़ बनाने के बाद अब जो फर्स्ट स्टिच है इसमें अटैच करेंगे स्लिप स्टिच से। अब यहाँ पे हम थ्री स्टिच चेन बनाएंगे इस तरह से, और टू टाइम इस तरह से धागे को बल देंगे और जो नेक्स्ट स्टिच है इसमें ट्रिपल crochet स्टिच बनाएंगे इस तरह से। अगेन टू टाइम धागे को बल दिया और जो नेक्स्ट स्टिच है इसमें ट्रिपल crochet स्टिच बनाएंगे। पूरी रो इसी तरह से बनाएंगे। ये स्टिच हम बड़ा बना रहे हैं ताकि इसमें हम डोरी डाल सकें। ट्रिपल crochet स्टिच से पूरी रो कंप्लीट करेंगे। ये रो मैं कंप्लीट कर लूँ, फिर आगे आपको बताती हूँ। इस तरह से रो कंप्लीट करने के बाद फर्स्ट स्टिच में अटैच करेंगे स्लिप स्टिच से। Again two stitch chain and double crochet stitch.
जितने भी स्टिचेस हैं सबके ऊपर डबल crochet स्टिच बनाएंगे। अब फर्स्ट स्टिच में अटैच करेंगे, सॉरी, इस तरह से। अब हमारा mitten कंप्लीट हो गया है। यहाँ पे हम थ्री स्टिच चेन बनाएंगे और यहाँ पे बीट बनाएंगे छोटा सा, ताकि इसकी फिनिशिंग हो अच्छे से। ये देखिए इस तरह से। अब यहाँ पे अटैच करेंगे, अगेन थ्री स्टिच चेन और इस तरह से बीट बनाएंगे और एक स्टिच स्किप करेंगे और नेक्स्ट में अटैच करेंगे। ये हम बॉर्डर बना रहे हैं ताकि दिखने में अच्छा लगे। ये देखिए इस तरह से। ये देखिए व्यूअर्स, इस तरह से हम लास्ट में अटैच करेंगे, वूल को कट कर देंगे और ये जो थ्रेड है इसको अंदर फिक्स कर देंगे, छुपा देंगे। ये देखिए इस तरह से ये mitten बनेगा। अब mitten में डालने के लिए हम चेन बनाएंगे। ये थोड़ा सा वूल जो है वो एक्स्ट्रा रखेंगे और यहाँ पे हम स्लिप not बनाएंगे इस तरह से। अब सेवेंटी स्टिच चेन बनाऊंगी मैं, आप अपने हिसाब से बना लें इस तरह से। ये देखिए व्यूअर्स इस तरह से। अब इस साइड में भी थ्रेड थोड़ा रहने देंगे।
इस तरह से ये हम चेन बनाएंगे। एक ही साइज़ की दो डोरियां बनाएंगे mitten में डालने के लिए। ये देखिए व्यूअर्स, यहाँ पे जो हमने ट्रिपल crochet से लाइन बनाई है, ये इसमें हम ये डोरी पास करेंगे इस तरह से। टू स्टिच ऊपर रखेंगे और टू स्टिच नीचे रखेंगे। इस तरह से हम पूरे mitten में इस तरह से डोरी पास करेंगे। और डोरी पास करने के बाद ये जो एजेस हैं यहाँ पे इस तरह से ये पॉम पॉम अटैच करेंगे नीडल की मदद से।